Dear students, नमस्कार। My name is Dr.S.K.Sharma, I am an assistant professor of English. देखिए, हमारी जो ग्रामर सीरीज़ है उसमें मैंने आपको कहा था कि वो संडे को टेस्ट शायद नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो क्या है, अभी ऐप को मैं थोड़ा मैनेज करने में टाइम लगेगा, वो टेस्ट पोर्टल वगैरह थोड़ा सा, लेकिन हमारी क्लास जो है वो कंटिन्यू रहेंगी। तो हमारी ग्रामर की क्लास में हम Noun के बारे में पढ़ रहे थे। उसके बाद Noun का हमने ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन पढ़ लिया था। भाई ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन में Noun में हमने देखा था कि प्रॉपर, कॉमन, ठीक है, मटीरियल, एब्स्ट्रैक्ट, ये Noun पढ़े थे। उसके बाद हमने Noun के जो मॉडर्न क्लासिफिकेशन है उसके बारे में देखा था। तो जो Noun का जो मॉडर्न क्लासिफिकेशन है उसमें हमने दो तरीके के Noun पढ़े थे कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल। लास्ट क्लास में हमने बताया था कि भाई काउंटेबल Noun क्या होता है और अनकाउंटेबल Noun क्या होता है। हमने देखा था कि जो काउंटेबल Noun है वो वो Noun होता है जिसका कि प्लूरल बनाया जा सकता है, जिसके सिंगुलर में ए एन वन लगाया जा सकता है, जिसके प्लूरल बनाने का मतलब है जिसमें एस लगाया जा सकता है, जिसमें टू थ्री फोर लगाया जा सकता है। तो काउंटेबल Noun वह होता है जिसका प्लूरल बनाया जा सकता है, प्लूरल मतलब एस लगाया जा सकता है, जिसके सिंगुलर में ए एन वन लगाया जा सकता है। और अनकाउंटेबल Noun वह Noun होता है जिसका कि प्लूरल नहीं बनाया जा सकता। और इसके बाद हमने कुछ देखे थे काउंटेबल Noun का यूज़ कैसे होता है, अनकाउंटेबल Noun का यूज़ किस तरीके से होता है। अब हम उसी कड़ी में आगे चलते हैं और कुछ एग्जाम्पल से उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, आपकी वो पीडीएफ नोट्स का वो कल नहीं हो पाया शायद, है ना, तो आज करेंगे कोशिश, एक बार थोड़ा सा पता लग जाए कि वो किस तरीके से फाइल बन के जाएंगे। तो आज शायद उनको पीडीएफ आज या कल में पीडीएफ नोट्स हैं वो सेव तो सारे हो गए हैं, आपकी परसों की क्लास के, कल की क्लास के, आज के भी साथ के साथ सेव होंगे, तो आपको सारे पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे। हो सकता है कि आपको आज मिल जाए, हो सकता है कल तक और वेट करना पड़े, ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। एक बार फिर जब एक बार मिलने लग जाएंगे तो फिर कंटिन्यूस। जैसे मैंने आपको कहा था शुरुआती क्लासेस में आपको ब्रेक लग रहा था, मैंने कहा अभी थोड़ा सा मैनेज कर रहे हैं, एक बार क्लास स्टार्ट हो गई तो फिर कभी भी कोई ब्रेक नहीं लगेगा। तो आपने देखा होगा कि बारह तारीख से क्लास का एक भी दिन का ब्रेक नहीं लगा है, और आगे भी मैं कोशिश करूंगा कि कोई ब्रेक ना लगे क्लास में। ओके, तो देखिए हम बात कर रहे थे, हमने देखा भाई कि हमने ये दो एग्जाम्पल देख लिए थे लास्ट क्लास में, और ये एग्जाम्पल मैंने आपके लिए छोड़े थे कि आप बताइए। तो फर्स्ट जो था मैंने कहा था आपको इसलिए गलत है क्योंकि ये जो पे है, ओके, मैंने कहा था कि पे जो है अनकाउंटेबल है, और अनकाउंटेबल Noun से पहले आपने क्या लगा दिया, ए लगा दिया, इसलिए गलत है। सेकंड जो एग्जाम्पल है उसमें मैंने कहा सैलरी, सैलरी जो काउंटेबल Noun है, यदि काउंटेबल सिंगुलर Noun है तो उससे पहले ए या एन कुछ लगाना जरूरी था, यहाँ ए आना चाहिए था, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल पे हम थे, तो मैंने कहा eat plenty of fresh fruits and vegetables. तो देखो वेजिटेबल तो काउंटेबल Noun है, इसका तो आप प्लूरल बना सकते हो, लेकिन फ्रूट जो है वो अनकाउंटेबल Noun है फल के अर्थ में। यदि फ्रूट का अर्थ फल है तो वो अनकाउंटेबल है। देखो अब मैं जब आपको Noun में हम वर्ड स्टडी पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे यूजेस पता लगेगा जो एग्जाम में आते हैं, वो बाद में, पहले अभी हम Noun के बारे में समझ लें, फिर उसके बाद Noun का यूज़ किस तरीके से, कौन कौन से वर्ड्स का किस तरीके से यूज़ होता है उनकी हम स्टडी करेंगे, तब हम ये फ्रूट के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे जितने भी एग्जाम्स में और जिस तरीके से भी फ्रूट का यूज़ होता है। अभी आप ये समझ लीजिए, फ्रूट यदि फल के अर्थ में है, फ्रूट का अर्थ यदि फल है तो वो अनकाउंटेबल होता है। फ्रूट का अर्थ यदि फल है तो वो अनकाउंटेबल होता है, और अनकाउंटेबल है तो हम उसका प्लूरल नहीं बना सकते। अनकाउंटेबल का हम क्या नहीं बना सकते, प्लूरल नहीं बना सकते, इसलिए हम यहाँ फ्रूट नहीं लिख, फ्रूट्स नहीं लिख सकते, हमें फ्रूट लिखना है, ठीक है, इसलिए ये सेंटेंस यहाँ गलत हो गया। नेक्स्ट है देखो, he had nice journey yesterday. अब आप यहाँ पे देखिए, मैंने कहा जर्नी, मैंने क्या वर्ड यूज किया है, जर्नी। मैंने जो है वर्ड यूज किया है जर्नी। अब आपको पता है कि जर्नी जो वर्ड है वो काउंटेबल है। जर्नी वर्ड हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में, जर्नी वर्ड क्या है, काउंटेबल है। अब यदि जर्नी वर्ड काउंटेबल है तो मैं सिंगुलर यूज कर रहा हूं। यदि सिंगुलर काउंटेबल होगा तो उससे पहले ए या एन या वन लगाना जरूरी है, जबकि हमने यहाँ ऐसा कुछ नहीं किया हुआ है। तो मुझे क्या करना है, he had a nice journey. मुझे क्या लिखना था, he had a nice journey yesterday, तभी आपका सेंटेंस सही होता। नेक्स्ट है देखो फॉरेन ट्रेवल। अब यहाँ ट्रेवल जो है ये अनकाउंटेबल है, ये क्या है, अनकाउंटेबल है। और अनकाउंटेबल Noun के सिंगुलर फॉर्म या अनकाउंटेबल Noun से पहले आपको पता है ए एन वन कुछ भी इस तरीके का नहीं लगा सकते, जबकि मैंने यहाँ पर क्या लगा रखा है, ए लगा रखा है, तो ये क्या है, ए की वजह से गलत हो गया। मैंने कहा he went for a foreign travel last year, he went for a foreign travel last year, ठीक है ना। अब ये सेंटेंस क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पर जो ए था नहीं लगना था, क्योंकि ट्रेवल जो है अनकाउंटेबल है और अनकाउंटेबल से पहले ए एंड वन कुछ भी नहीं लगता, ठीक है। और ध्यान रखना ये वाई ई ए आर वर्ड जो है इसका प्रोनाउंसिएशन ध्यान रखना, हम गलती से ईयर बोल देते हैं, फाइव ईयर सिक्स ईयर, नहीं, इसका प्रोनाउंसिएशन जो होगा ईयर, ईयर, ये साउंड आती है, ये, ये वाली साउंड आती है ये। थोड़ा सा बोलने में दिक्कत आएगी क्योंकि हम गलत बोलते आते हैं शुरू से, तो इसलिए थोड़ा सा दिक्कत आती है, आप ध्यान रखना। और एग्जाम में पूछा जाता है, क्यों क्यों एग्जाम में पूछा ही इसलिए जाता है क्योंकि हम इसको क्या ईयर ईयर बोलते रहते हैं, फाइव ईयर, पाँच साल, छः साल, सिक्स ईयर्स, तो इसका प्रोनाउंसिएशन होगा ईयर, ईयर। अब देखो आपको सही कैसे हो जाएगा, आपके दिमाग में ध्यान रखना, फर्स्ट साउंड जो है ये की है, ना कि ई की है, तो आपको क्या बोलोगे, ईयर। अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप इसको लिखेंगे।
ऐसे हिंदी में यदि आप देखें तो, तो इसको बोलेंगे ईयर, ईयर, ओके। तो आपने देखा कि भाई ट्रैवल जो था अनकाउंटेबल था तो उससे पहले ए एन वन नहीं लगा सकते, जबकि जर्नी जो था वो काउंटेबल था तो उससे पहले ए या एन या वन लगाना जरूरी था। फाइन, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखिए, अभी नेक्स्ट कुछ नाउन्स हैं, ओके, जो आपको मालूम होना चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट से, है ना, जो कि काउंटेबल हैं और अनकाउंटेबल हैं, कौन कौन से, वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखिए इसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो हैं एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, कुछ मैंने पहले भी एग्जांपल दिए थे, तो उसमें से आपको ये ध्यान रखना है इसमें से कौन सा काउंटेबल है कौन सा अनकाउंटेबल है, क्योंकि एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं, क्योंकि दोनों ही तरफ जो वर्ड दिए हुए हैं मैंने उनका बाय एंड लार्ज मीनिंग जो है कुछ कुछ सेम सा ही होता है। ओके, जैसे या फिर एक जैसी चीज़ें होती हैं। जैसे मैंने कहा वेजिटेबल जो है वो तो काउंटेबल है, लेकिन फ्रूट जो है अनकाउंटेबल है, अभी हमने पढ़ा था। मैंने बताया था जर्नी जो है काउंटेबल है, जबकि ट्रेवल जो है अनकाउंटेबल है। वही सैलरी जो है तनख्वाह, ये काउंटेबल है, जबकि पे जो है अनकाउंटेबल है। ठीक है, जॉब जो है काउंटेबल है, लेकिन वर्क जो है डब्ल्यू ओ आर के वर्क, यदि वर्क का मतलब काम है, ध्यान रखना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको बाद में समझ में आएगी जब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इस वर्ड को। अभी हम डिटेल में इन वर्ड्स की ओर नहीं जा रहे हैं, अभी हम थोड़ा सुपरफिशियली समझने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तो बहुत सारी चीज़ें आएंगी आपको जैसे जैसे पता लगता जाएगा। यदि वर्क का मतलब काम है तो फिर वो अनकाउंटेबल है। देखो ये जो सूटकेस है ये काउंटेबल है, जबकि लगेज और बैगेज, देखो लगेज और बैगेज नहीं, लगेज छोटी की मात्रा, कॉलेज, नॉलेज, हम क्या इन इन वर्ड्स को गलत प्रोनाउंस कर देते हैं तो दिक्कत आ जाती है। देखो C O double L E G E college, K N O W L E D G E knowledge, V I double L A G E village. तो देखो हम गलती से इनको क्या कर देते हैं, कॉलेज, नॉलेज, विलेज। नहीं, आपको इनका सही प्रोनाउंसिएशन करने का तरीका आप सीधा सा समझ लीजिए। जहां आपको स्ट्राइक करना है, जहां गलती है वो ध्यान रखना है। इनमें छोटी ई की मात्रा होती है, जबकि हम ये ए की मात्रा लगा देते हैं, एक की मात्रा गलत है, छोटी की मात्रा। अब सबका सही हो जाएगा प्रोनाउंसिएशन, कॉलेज, नॉलेज और विलेज। विलेज नहीं, नॉलेज नहीं, कॉलेज नहीं, village, knowledge, okay, college, knowledge, village, fine.
फिर आपने देखा कि सूटकेस जो है वो काउंटेबल है, जबकि लगेज, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, लगेज, बैगेज, लगेज बैगेज नहीं बोल रहा, मैं बोल रहा हूँ लगेज और बैगेज जो है वो क्या है, अनकाउंटेबल है। अब थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, ये जो लगेज, दोनों का मतलब तो एक ही है, ये जो लगेज है ये, I am sorry, ये जो लगेज है ये ब्रिटिश इंग्लिश में यूज़ करते हैं और बैगेज जो है वो अमेरिकन इंग्लिश में यूज़ करते हैं। ए एम ई मतलब अमेरिकन इंग्लिश और बी आर ई मतलब ब्रिटिश इंग्लिश, दोनों का मतलब एक ही है। लगेज वर्ड जो है ब्रिटिश इंग्लिश में यूज़ करते हैं और बैगेज वर्ड जो है अमेरिकन इंग्लिश में यूज़ करते हैं। फिर देखो डॉलर, डॉलर काउंटेबल है जबकि मनी जो है अनकाउंटेबल है। हम ऐसे नहीं कहते किसी को मुझे एक धन दे दो, आप ऐसे तो कह सकते हो एक रुपया दे दो, एक पैसा दे दो, तो रुपया तो काउंटेबल है, पैसा काउंटेबल है, लेकिन मनी जो है अनकाउंटेबल है। आप ऐसे नहीं कह सकते किसी से मुझे दो धन दे दो, मुझे पांच धन दे दो, ठीक है। आप ऐसे कह सकते हो मुझे एक डॉलर दे दो, मुझे एक पाउंड दे दो, मुझे एक रुपया दे दो, एक मुझे पैसा दे दो, वो तो ठीक है। लेकिन यदि मनी की बात करें तो मनी क्या है, अनकाउंटेबल है। सॉन्ग जो है काउंटेबल है, लेकिन म्यूजिक जो है वो क्या है, अनकाउंटेबल है। फाइन। इसके अलावा टिप और एडवाइस, देखो ये जो टिप जो है ये आपका जो है काउंटेबल है, जबकि एडवाइस जो है वो अनकाउंटेबल है, ठीक है। टिप जो है काउंटेबल है, लेकिन जो एडवाइस जो है वो कैसा है, वो अनकाउंटेबल है। अब देखो पेपर, इस पे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं आपको बताऊंगा बाद में पेपर का यूज़ किस तरीके से कहते हैं। पेपर जो है काउंटेबल है, जबकि पेज जो है, I am sorry ये थोड़ा सा गलती हो गया, आपको यहाँ ये करना है, I am sorry, इसको यहाँ कर दीजिए। ये पेज जो है ये काउंटेबल है और पेपर जो है अनकाउंटेबल है, है ना। थोड़ा सा ध्यान, ये I am sorry ये गलती हो गई है, आ, तो आप करेक्शन करें इसमें। और ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड और है, पेज जो है वो तो काउंटेबल है और पेपर जो है अनकाउंटेबल है। ओके, आप देखना, आप जो जो नोटबुक वगैरह परचेज करते हो बाजार में, उसमें वो एक, एक लिस्टिंग टेबल सी बनी रहती है, उसमें लिख रहता है कि चालीस रुपये, फिर नीचे लिखता रहता है फिफ्टी पेजेस, फिर लिखा रहता है कि सिक्सटी रुपीज़, फिर उसके बाद लिखा है सेवेंटी पेजेस, तो वहाँ पेजेस लिखा रहता है। ओके, क्योंकि पेज जो है वो काउंटेबल है, उसका प्लूरल भी बना सकते हैं और उसमें ए एन वन भी लगा सकते हैं सिंगुलर में, ठीक है। तो पेज जो है काउंटेबल है और पेपर जो है अनकाउंटेबल है। फिर एक बार फिर करेक्शन कर लेना, ठीक है, ये इसमें गलत हो गया है इसलिए ये इसमें उल्टा हो गया था, तो आप इसको सही कर लें। काउंटेबल की कैटेगरी में पेज को करना है और अनकाउंटेबल की कैटेगरी में पेपर को करना है। आगे बहुत ज़्यादा डिटेल में हम इनके बारे में पढ़ेंगे जब आपको पता लग जाएगा। फाइन।
तो फिर देखिए एक बार फिर, ये जो वेजिटेबल है, जर्नी है, सैलरी है, जॉब है, सूटकेस है, डॉलर है, सॉन्ग है, टिप है और पेज है, ये सारे के सारे काउंटेबल हैं। जबकि फ्रूट है, ट्रैवल है, पे है, वर्क है, work in the sense of काम, काम के अर्थ में, लगेज या बैगेज है, मनी है, म्यूजिक है, एडवाइस है और पेपर है, ये सब क्या है? अनकाउंटेबल। फाइन, आगे देखिए, फिर देखिए, अच्छा एक चीज़ समझिए, अच्छा ये तो मैं बाद में बता दूंगा, पहले आप देखिए। अभी हमने एक वर्ड पढ़ा था, अभी हमने एक वर्ड पढ़ा था A D V I C E. अभी हमने एक वर्ड पढ़ा था A D V I C E. मैंने कहा था कि ये देखो दो शब्द हैं, आप ध्यान रखना बहुत अच्छी तरह से, एग्जाम में बार बार में इन पे क्वेश्चन पूछा जाता है, first grade, second grade, third grade, बार बार में, हर एग्जाम में किसी ना किसी एग्जाम में आपको ये वर्ड मिलेगा। देखो एक होता है A D V I S E, ये दोनों वर्ड हैं, तो दोनों को अच्छी तरह से समझ लो जो एग्जाम में पूछते हैं। पहली बात तो A D V I C E जो है ये तो है Noun, ये तो है क्या? Noun, और A D V I S E ये जो है वर्ब है, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएशन होता है एडवाइस और इसका प्रोनाउंसिएशन होता है एडवाइज। देखो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आपको एग्जाम में दे दिया जाता है A D V I C E और फिर ब्रैकेट में दे दिया जाता है एन, एन का मतलब Noun, और Noun ये अनकाउंटेबल है, ये भी हमने पढ़ा था। यदि A D V I C E noun की तरह काम कर रहा है, ठीक है, ए डी वी आई करता ही Noun की तरह है, सॉरी ए डी, आपको ये Noun एन और वी भी नहीं दिया दे, देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको पता होना चाहिए। यदि spelling A D V I C E है तो वो Noun है, पहली बात। दूसरी बात, उसका प्रोनाउंसिएशन होगा एडवाइस, क्या होगा? एडवाइस, साउंड होगी से की, इंपॉर्टेंट यहाँ ही गलती होती है, साउंड किसकी होगी? से की, एडवाइस, ठीक है। और उसका मतलब होता है सलाह, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है। यदि A D V I S E है तो पहली बात तो वो वर्ब है, जैसे ही एस लग गया तो वो वर्ब है। और दूसरा उसका प्रोनाउंसिएशन होगा एडवाइज, एडवाइज। देखो ध्यान रखना, इन दोनों में केवल से और जे साउंड का अंतर है प्रोनाउंसिएशन में। इनके प्रोनाउंसिएशन में देखो, यदि आप इसको ट्रांसक्राइब करोगे तो ये तो से है और ये जे है। आपको ध्यान रखना है, यदि Noun है तो से लगाओ, और यदि वर्ब है तो जे लगाओ। फाइन। एग्जाम में कई बार क्या होता है, आप कितना भी पढ़ो लेकिन कई बार ऐसा होता है एग्जाम में जाके आपको पता होता है इस पर मेरा कंफ्यूजन हो सकता है और हो जाता है वहाँ। एग्जाम में क्वेश्चन आता है, एग्जाम का स्ट्रेस भी इस तरीके का होता है तो कंफ्यूजन हो जाता है। तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि A D V I S E में तो पहले से ही एस आ रहा है, जब पहले से ही एस आ रहा है तो आपको एस नहीं लगाना है। वैसे ध्यान रखें, कोई भी ट्रिक से ध्यान रख लेते हो, आपको यदि ऐसा लगता है कि आपके पास कोई अच्छी ट्रिक है उससे याद रख लो। यदि कोई चीज़ बार बार में भूलती हो तो बेटर है कि उसके लिए कोई ट्रिक बना लो, है ना। आपसे नहीं बनती है तो कोई बात नहीं, मैं बना, मैं बता देता हूँ। यदि A D V I S E है तो जिसमें पहले से एस लग रहा है उसमें एस लगाने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब जिसमें पहले से एस लग रहा है उसको से प्रोनाउंस मत करो, और इसमें लग नहीं रहा है एस तो इसमें प्रोनाउंस करो, इसकी पूर्ति करनी है एस की तो हमें कहीं ना कहीं से, ठीक है। तो A D V I C E, तो इसमें एस नहीं है तो इसको प्रोनाउंस करो एडवाइस, और इसको प्रोनाउंस करो एडवाइज। देखो कई लोगों के साथ तो प्रॉब्लम ही है, ये एडवाइस और एडवाइस ही नहीं बोलते, वो तो एडवाइस बोलते हैं वो तो। और पहली चॉइस ऐसी भी आ जाएगी, तो पहली चॉइस आपको एग्जाम में ऐसी आ जाएगी एडवाइस, एड सॉरी एडवाइस, फिर सॉरी आपको जब एग्जाम में आएगा तो पहली चॉइस इस तरीके से आ जाएगी एडवाइस, दूसरी आ जाएगी एडवाइज, और फिर तीसरी चौथी आ जाएंगी। तो आप तो सोचोगे ये तो है नहीं एडवाइस, एडवाइस, हम तो एडवाइस बोलते हैं, एडवाइस ही होगा, तो इनमें से कोई सा कर दोगे तो वो गलत है। ये क्या है, गलत है। फाइन। तो आपको ये वर्ड, दोनों वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखने हैं। A D V I C E noun है, ठीक है। आपको एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जहाँ Noun का यूज़ करना हो, वर्ब का यूज़ करा दे, वर्ब का यूज़ करना हो Noun का करा दे, तो ध्यान रखना है। कैसे, देखिए बहुत ईजी, आपको कैसे भी आपको जो है यदि कॉन्सेप्ट पता नहीं है तो परेशान किया जा सकता है, और करते हैं एग्जाम में। जैसे मान लो मैं कहूँ ही A D V I C E D advised, मैंने कहा ही एडवाइज्ड मी, ऐसे दे दिया। तो आपको क्या ध्यान रखना है, आप बताओ ये सेंटेंस सही है या गलत है। अब ये सेंटेंस गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहां मैंने यूज किया है A D V I C E. जब मैं सी लगाता हूं तो Noun होता है, सी लगाता हूं तो Noun होता है, तो Noun की थर्ड फॉर्म लगाते हैं क्या आप? आप ऐसे कहते हो कैट को कैटेड, डॉग को डॉग्ड, राम को रामड, ऐसे तो नहीं करते, नहीं करते हम। ईडी थर्ड फॉर्म किस में लगाते हैं? वर्ब में लगाते हैं। तो वर्ब तो A D V I S E है, तो यहां पर A D V I C E D नहीं होगा, क्या होगा? A D V I S E D. ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं टेस्ट में, मैं आपको दूंगा इसी तरीके के क्वेश्चन, और आपको जो टेलीग्राम पे भी इसी तरीके के क्वेश्चन भेजा करूंगा। ओके, तो आपको टेस्ट में भी आएंगे, ध्यान रखना। क्यों टेस्ट में क्यों आएंगे? क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। और यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको ऐसा लगेगा कि आप बच्चों ने ऐसा क्वेश्चन पूछा है, इसको तो हम यूं ही कर देंगे। और यदि कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आपको इस क्वेश्चन में दिक्कत आएगी और आप नहीं कर पाओगे और गलतियां कर दोगे। फाइन।
तो आपको ये ध्यान रखना, मुझे वर्ड ध्यान आ गया, मैंने आपको बता दिया। फाइन, ये वर्ड इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है कि आपको ये पता होना चाहिए Noun की स्पेलिंग क्या होती है और वर्ब वाले की स्पेलिंग क्या होती है। Noun वाले का प्रोनाउंसिएशन क्या होगा और वर्ब वाले का प्रोनाउंसिएशन क्या होगा। यदि Noun है तो एडवाइस और वर्ब है तो एडवाइज। ओके, आगे देखिए, अभी हम पढ़ रहे थे, अभी मैंने आपको बताया कि जो फ्रूट, फल का अर्थ है, यदि फ्रूट का मतलब फल है, ओके, I repeat, मैंने बताया यदि फ्रूट का मतलब फल है तो वो अनकाउंटेबल है, उसमें एस नहीं लगता। लेकिन, लेकिन एक्सेप्शन भी है। एक्सेप्शन यदि if you are talking about the variety of fruits, if you are talking about the different types of food, if you are talking about the variety of fruits और डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड, यदि आप विभिन्न प्रकार के फलों की या विभिन्न प्रकार की विविधता वाले फलों की, यदि आप फलों की टाइप्स की बात कर रहे हो, फलों की वैरायटी की बात कर रहे हो, तो फ्रूट्स हो सकता है। इसका मतलब तब आप फ्रूट में एस लगा सकते हो। जैसे देखो एग्जाम्पल है, ये मैंने कहा, मैंने कहा बट we can say, लेकिन हम कह सकते हैं, सब कुछ लिखने की कोशिश की है मैंने जितना मैक्सिमम कि आप इसको एक बार क्लासेस लेने के बाद जब आपके पास पीडीएफ नोट्स पहुंचे तो आप केवल इनको पढ़ें तो सब समझ में आ जाए। आपने एक बार क्लास लेने के बाद ये पीडीएफ नोट्स आपके पास पहुंचेंगे, फिर आप उन पीडीएफ नोट्स में कभी भी पढ़ेंगे तो आपको हमेशा जो है वो याद रहेगा कि क्या चीज़ बताई थी। मैंने कोशिश इसी तरीके से की है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें, जितनी भी मैक्सिमम चीज़ें हो सकती हैं, मैं सबको टाइप कर दूँ जो भी है, ओके, जिससे आपको एक बार समझने के बाद ये नोट्स जो है आजीवन काम आए आपको। तो देखो बट we can say, देखो हमने कहा फ्रूट्स नहीं कह सकते, ठीक है ना। हमने एक, एक जो एग्जाम्पल दिया था उसमें कि eat plenty of fruits and vegetables, तो मैंने कहा था फ्रूट्स नहीं होता, फल में ऐसा नहीं लगता, लेकिन variety of fruits, different types of fruits की बात करें तो आप फ्रूट्स लगा सकते हो। देखो I grow oranges and other citrus fruits, I grow oranges and other citrus fruits, तो मैं टाइप्स की बात कर रहा हूं। मैं क्या कर रहा हूं, ऑरेंजेस और अन्य, सिट्रस का मतलब था खट्टे, कई फ्रूट खट्टे होते हैं, जैसे नींबू है, ठीक है, आपका ग्रेप्स है, ठीक है ना, ऑरेंजेस हैं, ये जो जो किस में, किस कैटेगरी में आते हैं, सिट्रस, खट्टे खट्टे फ्रूट्स में। तो यहाँ मैं टाइप्स की बात कर रहा हूँ कि आई ग्रो, मैं उगाता हूँ, क्या उगाता हूँ, ऑरेंजेस और कौन से, अदर सिट्रस फ्रूट, अन्य खट्टे फल। तो फलों की वैरायटी बताई जा रही है। यदि प्रकारों की बात कर रहे हो, टाइप्स की बात कर रहे हो, वैरायटी की बात कर रहे हो, तो फ्रूट्स लगा सकते हो। जैसे मैं कहूँ, देखो ये सेकंड ग्रेड में आया हुआ भी क्वेश्चन है, ये भी आया हुआ है। जैसे मैंने कहा, ये जो मैंने एग्जांपल दिया है ये सेकंड ग्रेड RPSC second grade exam में आ, आ चुका है और कई एग्जाम्स में भी आ चुका है अलग अलग तरीके से। ये एग्जैक्टली वो क्वेश्चन है जो RPSC सेकंड ग्रेड के एग्जाम में आया था। जैसे मैं कहूँ I like tropical fruits. अब इसमें होगा कि भाई इसमें करेक्शन की ज़रूरत है क्या सेंटेंस, तो उसमें नीचे कहीं आ जाएगा कि फ्रूट्स की जगह फ्रूट लगाओ, ठीक है ना, ऐसे उस तरीके से चॉइसेस आ जाएंगे। तो इसमें कोई करेक्शन की ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा I like tropical fruits. देखो यदि मैंने कहा I like tropical fruits, tropical का मतलब था उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय। तो देखो ये टाइप्स हो गया, शीत, शीत कटिबंधीय है, शीतोष्ण कटिबंधीय है, उष्ण कटिबंधीय है, मतलब प्रकार हो गया, वैरायटी हो गई कि मुझे उष्ण कटिबंधीय फल पसंद हैं। तो क्या आपने फ्रूट्स की क्या बता दी, टाइप बता दी, वैरायटी बता दी। जब आप टाइप और वैरायटी की बात करते हो तो आप इसमें क्या लगा सकते हो, एस लगा सकते हो, तब सही है। फाइन। मैंने कहा कि वन और मोर टाइप्स ऑफ फ्रूट, एक या ज़्यादा प्रकार के फलों की बात करें आप, variety of variety of fruit, फ्रूटों की विविधता की बात करें, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्रूट, अलग अलग प्रकार के फलों की बात करें, then we can use, तब हम यूज़ कर सकते हैं क्या, तब हम फ्रूट्स वर्ड यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज हम नहीं कर सकते। ओके फाइन। तो देखो आज आपका टेस्ट नहीं हो पाया, ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं। और देखिए आप लोगों को आ, आपको मैंने बताया था टेस्ट वगैरह के लिए आप जो है जो है लिंगा फ्रैंका जो ऐप है उसको ज्वाइन कर लें, ओके। और उसमें आपको टेस्ट पोर्टल पे टेस्ट मिलेंगे। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, उसमें मैं क्लासेस जो है इसके पीडीएफ भेजूंगा, शायद आज से स्टार्ट हो जाए या कल से हो जाए, लेकिन बस एक ही बात है, एक जिस दिन स्टार्ट हो गई उसके बाद रेगुलर है। हो सकता है आज से हो जाए, हो सकता है कल से हो जाए, ओके। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक दो दिन के अंदर ही। तो आप इसको ज्वाइन कर लें। और आपको देखो यदि ऐसा लग रहा है कि आपको, देखो मैंने आपको एक दिन कहा था कि आप यदि क्लास देखते हैं, ठीक है, और मैंने देखा जैसे क्लासेस देखते हैं तो उसमें सात आठ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो रेगुलर अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट डालते हैं। आप ये समझिए उनकी वजह से ही मैं मोटिवेट होकर ये क्लासेस जो है उसको कंटिन्यू कर रहा हूँ, क्योंकि उन मुझे ऐसा मुझे यदि ऐसा लगे कि भाई मेरी क्लासेस से कोई बच्चों को बेनिफिट ही नहीं हो रहा, या फिर कोई बच्चों को इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा, या फिर कोई बच्चे कोई बस व्यूज़ कर रहे हैं, देख रहे हैं, उसके बाद <clears throat> कोई अपना सजेशन नहीं दे रहे, आप कुछ भी कमेंट करें, यदि आपको ऐसा लगता है कि कुछ सही नहीं है तो वो भी कमेंट करें, तो मैं उसमें इंप्रूवमेंट कर लूँगा। तो मैं देखो ऑफलाइन क्लासेस मैंने आपको बताया था कि बच्चों के एक्सप्रेशन से पता लग जाता है कि भाई आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। लेकिन जो ऑनलाइन क्लासेस जो होती है उसमें केवल और केवल एक ही सोर्स होता है कि आपके कमेंट्स। आपने कहा कि सर बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, बहुत सही हो रहा है, आपने कहा सर नहीं समझ में नहीं आ रहा, फास्ट पढ़ा रहे हो, उस चीज़ों को क्लियर नहीं करा रहे हो, ये नहीं बताया, वो नहीं बताया, वैसे बताना चाहिए था, ऐसे कुछ भी नेगेटिव भी हो सकते हैं कमेंट्स और पॉजिटिव भी हो सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप चाहो तो कॉम्प्लीमेंट दो, चाहे क्रिटिसाइज करो, लेकिन जो कुछ भी करोगे वो आपके लिए और मेरे लिए जो है फ़ायदे की बात रहेगी। क्यों?
आपने यदि पॉजिटिव कमेंट किया तो मैं मोटिवेट होऊंगा, तो मुझे लगेगा कि भाई कि भाई मैं सही ट्रैक पर जा रहा हूँ। और आपने यदि नेगेटिव कोई कमेंट किया तो मुझे ऐसा लगेगा कि यार मुझे सुधार करना चाहिए, ऐसा नहीं इस तरीके से करना चाहिए। तो दोनों ही चीज़ें इक्वली यूज़फुल हैं। और सबसे बड़ी बात मुझे ये पता लग जाएगा कि आप जो है उस चीज़ को देख रहे हो, सुन रहे हो, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, किस तरीके का आपका रिस्पॉन्स है। तो प्लीज़ मेरा आपसे यही है कि आप इन वीडियोज़ को पहली बात तो अपनी नोटबुक साथ लेके चलें, पूरा का पूरा क्लासेस को सुने, नोट्स बनाएं, और फिर उसके बाद जैसा भी आपका खुद का पर्सनल असेसमेंट रहे उन क्लासेस को लेके, तो प्लीज़ अपने कमेंट ज़रूर दें, जिससे मुझे पता लगे कि भाई, मैं नहीं कह रहा वो आप लाइक करें, ये आपकी मर्जी है, आपको लाइक नहीं है तो डिसलाइक कर दें भले, या तो कोई दिक्कत नहीं है, तो डिसलाइक करेंगे तो मैं कोशिश करूंगा कि आगे से अगली क्लासेस इस तरीके से दूँ कि आप लाइक करें, मेरा प्रयास रहेगा। मैं सोचूंगा कि मेरे ही प्रयास में कोई कमी होगी इसलिए आप डिसलाइक कर रहे हैं, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ भी अपनी अपने मतलब जिंदा होने का सबूत दें, है ना। मतलब आप आप क्लास ले रहे हो, इस चीज़ का मुझे मतलब पता लगना चाहिए, मतलब मेरे अंदर खुद के अंदर उस तरीके का एहसास होना चाहिए कि भाई आप लोगों को कैसा फील हो रहा है, तभी तो मैं अपने अंदर कोई सुधार करूंगा या फिर इसी चीज़ को कंटिन्यू रख पाऊंगा उसी तरीके से। तो अभी क्या, यदि आप आठ दस बच्चे यदि कमेंट कर रहे हैं तो ये ब्लाइंड गेम हो जाएगा, ऑनलाइन में ये प्रॉब्लम है। तो आप मुझे प्लीज़ अपने जो भी कमेंट्स हैं जिस तरीके के भी हैं, मैं मैं ये नहीं कह रहा कि आप मेरे को लाइक करें डिसलाइक कर दें, लेकिन आप बताएं जिससे कि मैं क्या है उससे देखकर मैं अपने अंदर सुधार कर सकूं, या फिर मुझे लगे कि ठीक है तो उसी तरीके से मैं आगे बढ़ सकूं। प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट है। और दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि यदि आप लोग जिन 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 ग्रुप्स से जुड़े हुए आपके जो भी पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ इन क्लासेस को ज़रूर शेयर करें, आपको अच्छी लग रही हैं तो। यदि आपको खुद को ऐसा लग रहा है कि अच्छी है तो आप प्लीज़ शेयर करें, क्योंकि आप जो मेरी रेगुलर क्लासेस देख रहे हैं वही मेरी पावर है, वही आप लोग ही मेरी शक्तियाँ हैं कि मेरी शक्ति, अब आप इस इस शक्ति को मैंने डिसेंट्रलाइज कर दिया है, मेरे अंदर जो शक्ति थी वो पूरी ख़त्म करके आपको डिसेंट्रलाइज कर दी है। अब आप इसको डिसेंट्रलाइज करें, आप जो है इसको और ज़्यादा जितने भी लोगों के साथ शेयर करें, है ना। ठीक है, बाकी का हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.